दोस्तों, पंचम पब्लिशर द्वारा हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स के लिए ई बुक यानी pdf notes तैयार किए गए हैं, जो कि आपके आने वाले सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम जैसे SSC, bank, railway, PSC, police, teacher exam के लिए काफ़ी यूजफुल रहेगा। दोस्तों, इस नोट्स में खास विशेषता यह है कि इसमें आपको one liner question, general science के, जनरल अवेयरनेस के, करंट अफेयर्स के मिल जाएंगे। साथ ही साथ दोस्तों आपको इसमें 10 प्रैक्टिस पेपर मिल जाएंगे जिससे आप सॉल्व कर सकते हैं। और हमारे Online Study Point सब्सक्राइबर के लिए 50% ऑफ चल रहा है, मात्र ₹25 की बुक है। इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, उस लिंक क्लिक करके आप परचेज कर सकते हैं। किसी भी प्रकार की क्वेरी के लिए इस नंबर पर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। Hello friends, welcome to Online Study Point. दोस्तों, इस वीडियो में आपके लिए एक स्पेशल टॉपिक भारत के rashtriy pratik से रिलेटेड 26 अत्यंत महत्वपूर्ण क्वेश्चन लेकर आए हुए। दोस्तों, ये क्वेश्चन बार-बार एग्जाम पूछे जाते हैं, इसलिए आपके आगामी एग्जाम से रिलेटेड ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट होंगे, इसलिए आप इस वीडियो को आखिरी तक देखें, हमारे साथ बने रहें। और दोस्तों, यदि अभी तक आपने चैनल को Subscribe नहीं किया, चैनल को Subscribe जरूर कर लें, साथ ही बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि आपको ऐसे ही हमारे चैनल से एग्जाम से रिलेटेड वीडियोज़ मिलता रहे। और अगर ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके मोटिवेट करें, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें सभी मित्रों के साथ जो भी आपको फ्रेंड्स तैयारी करें ताकि उनकी हेल्प हो सके। चलिए तो फिर दोस्तों फटाफट स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा पहला महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रीय ध्वज की लंबाई और चौड़ाई का अनुपात कितना होता है? तो इसका आंसर आपको पता है दोस्तों, तो आप बता सकते हैं। भारत के राष्ट्रीय ध्वज की लंबाई और चौड़ाई का अनुपात होता है दोस्तों तीन अनुपात दो, ठीक है, तीन अनुपात दो। तो आप याद रखेंगे, यदि आपसे पूछा जाए कि भारत के राष्ट्रीय ध्वज की चौड़ाई और लंबाई का अनुपात कितना होता है, तो चौड़ाई और लंबाई का अनुपात हो जाएगा दोस्तों इसमें टू रेशियो थ्री, यानी दो अनुपात तीन, ठीक है, दो अनुपात तीन, जबकि लंबाई और चौड़ाई की बात की जाए तो तीन अनुपात दो। तो आपको याद रखना है, ठीक है, इसमें कंफ्यूजन नहीं होना है, ठीक है। लंबाई और चौड़ाई है तीन अनुपात दो की, जबकि चौड़ाई और लंबाई है दो अनुपात तीन, ठीक है। चलिए दोस्तों, आप इसमें हमारे साथ क्वेश्चन में सॉल्व कर सकते हैं और लास्ट में अपना आंसर भी कमेंट बॉक्स में सबमिट कर सकते हैं। और दोस्तों, यदि आपसे ये सारे क्वेश्चन आते हैं तो आपका रिवीजन हो जाएगा, यदि नहीं आते तो हमारे साथ बने रहिए, आपका ये पूरे क्वेश्चन तैयार हो जाएंगे। भारत के राष्ट्रीय ध्वज के मध्य में बने धर्म चक्र का रंग क्या है? तो दोस्तों, भारत के जो राष्ट्रीय ध्वज के मध्य में धर्म चक्र का बना रहता है उसका जो रंग होता है दोस्तों होता है गहरा नीला, ठीक है, ऑप्शन बी गहरा नीला, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। भारत के राष्ट्रीय ध्वज के चक्र में कितनी तीलियां होती हैं? जो राष्ट्रीय ध्वज है चक्र, उसमें कितनी तीलियां होती है टोटल? तो उसमें जो टोटल तीलियां होती हैं वो 24, ठीक है, 24, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। तो आप याद रखिएंगे। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है दोस्तों, स्वतंत्र भारत के राष्ट्रीय ध्वज का डिजाइन किसने किया था? राष्ट्रीय ध्वज का डिजाइन किसने किया था? इसका आंसर यदि आपको पता है तो आप बता सकते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो यह है पिंगली वेंकैया, ठीक है, पिंगली वेंकैया जी ने राष्ट्रीय ध्वज, ध्वज का डिजाइन किया था, ठीक। स्वतंत्र भारत के राष्ट्रीय ध्वज का डिजाइन किसने किया था? पिंगली वेंकैया। भारत का राष्ट्रीय गान कौन सा है? भारत का राष्ट्रीय गान यानी नेशनल एंथम। तो ये दोस्तों काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है, इसका करेक्ट आंसर जनगण मन, ठीक है, जनगण मन भारत का नेशनल एंथम है, राष्ट्रीय गान।
भारत के राष्ट्रीय गान के रचयिता कौन है? नेशनल एंथम के रचयिता कौन है? करेक्ट आंसर हो जाएगा रविंद्रनाथ टैगोर जी, ठीक है। जनगण मन के रचयिता कौन है? रविंद्रनाथ टैगोर। राष्ट्रीय गान जनगण मन सर्वप्रथम कब और कहाँ गाया गया था? पहली बार ये जनगण मन कब और कहाँ गाया गया था? तो इसका आंसर यदि आपको पता है तो आप बताइए। चलिए मैं आपको राइट आंसर बता देता हूँ। ये गाया गया था उन्नीस सौ ग्यारह में कोलकाता में, ठीक है। पहली बार राष्ट्रीय गान जनगण मन नेशनल एंथम पहली बार गाया गया था कोलकाता में उन्नीस सौ ग्यारह में। क्वेश्चन नंबर नाइन है, भारत का नेशनल एंथम जनगण मन को संपूर्ण रूप से गाने में कितना समय लगता है? टोटल कितना टाइम लगता है, कितना सेकंड लगता है इसमें? तो देखिए दोस्तों, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी बावन सेकंड, ठीक है। फिफ्टी टू सेकंड लगते टोटल जन जनगण मन को गाने में, राष्ट्रीय गान को गाने में टोटल बावन सेकंड का समय लगता है, ठीक है। फिफ्टी टू सेकंड का टाइम लगता है। भारत का राष्ट्रीय गीत क्या है? भारत का राष्ट्रीय गीत क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा वंदे मातरम, ठीक है, ऑप्शन सी, ठीक है, वंदे मातरम। भारत के राष्ट्रीय गीत के रचयिता कौन है? इसके रचयिता कौन है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बंकिम चंद्र चटर्जी जी, ठीक है। बंकिम चंद्र चटर्जी जी भारत के राष्ट्रीय गीत के रचयिता हैं, ठीक है, तो आप याद रखेंगे। भारत के राष्ट्रीय गीत का गायन का समय कितना लगता है इसमें? तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जाता है एग्जाम में। करेक्ट आंसर हो जाएगा सिक्सटी फाइव सेकेंड, ठीक है, पैंसठ सेकंड का समय लगता है वंदे मातरम को गाने में टोटल पैंसठ सेकंड, ठीक है। राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम को गाने में कितना समय लगता है? पैंसठ सेकंड का, ठीक है। भारत का राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम सर्वप्रथम कब गाया गया? तो इसका आंसर आपको पता है तो आप बताइए दोस्तों। चलिए मैं इसका करेक्ट आंसर बता देता हूँ आपको। अठारह सौ छियानवे में, ठीक है, एट्टीन नाइन्टी सिक्स में, ठीक है। भारत का राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम सर्वप्रथम कब गाया गया था? एट्टीन नाइन्टी सिक्स में। भारत का राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम किस ग्रंथ से संकलित है? ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा गया, आपको पता भी होगा, सिंपल और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो दोस्तों भारत का राष्ट्रीय गीत जो वंदे मातरम में किस ग्रंथ से संकलित है? आनंद मठ से, ठीक है, आनंद मठ से, ऑप्शन डी, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, आकाशवाणी और दूरदर्शन के दैनिक कार्यक्रमों की शुरुआत किससे होती है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों राष्ट्रगीत से, ठीक है। तो आप याद रखिएगा, आकाशवाणी और दूरदर्शन के दैनिक कार्यक्रमों की शुरुआत किससे होती है? राष्ट्रगीत से। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, सारनाथ स्थित राष्ट्रीय स्तंभ का कौन सा भाग राष्ट्रीय प्रतीक चिन्ह के रूप में लिया गया है? शीर्ष भाग, ठीक है, शीर्ष भाग लिया गया है, ठीक है, शीर्ष भाग लिया गया है। राष्ट्र सारनाथ स्थित राष्ट्रीय स्तंभ का कौन सा भाग राष्ट्रीय प्रतीक चिन्ह के रूप में लिया गया? शीर्ष भाग। भारत के राष्ट्रीय प्रतीक में कौन सा पशु दृष्टिगत नहीं है? तो ये है हिरण नहीं है इसमें, बाकी सिंह, सांड और घोड़ा है, ठीक है।
भारत के राष्ट्रीय प्रतीक चिन्ह में कितने शेर दिखाई देते हैं? तीन शेर, ठीक है। भारत का राष्ट्रीय प्रतीक चिन्ह में कितने शेर दिखाई देते हैं? तीन शेर। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, भारत का राज चिन्ह अशोक महान द्वारा सारनाथ में स्थापित सिंह स्तंभ से लिया गया है। इस राज चिन्ह के मूल स्थान में कितने सिंह हैं? इसमें कितने सिंह हैं मूल स्थान में दोस्तों? चार, ठीक है, ऑप्शन सी चार। भारत के राष्ट्रीय संवत के रूप में किस संवत को मान्यता प्रदान की गई है? तो ये की गई है दोस्तों शक संवत को, ठीक है। भारत के राष्ट्रीय संवत के रूप में किस संवत को मान्यता प्रदान की गई? शक संवत को। शक संवत पर आधारित राष्ट्रीय पंचांग का प्रथम मास होता है चैत्र होता है, ठीक है। शक संवत पर आधारित राष्ट्रीय पंचांग का प्रथम महीना कौन सा होता है? चैत्र। शक संवत पर आधारित राष्ट्रीय पंचांग का अंतिम मास कौन सा होता है? तो होता है फाल्गुन, ठीक है। फाल्गुन अंतिम मास होता है, प्रथम होता है चैत्र। भारत का राष्ट्रीय पशु कौन सा है? तो दोस्तों भारत का राष्ट्रीय पशु है बाघ, ऑप्शन सी। बाघ से पूर्व भारत का राष्ट्रीय पशु कौन था? तो ये था सिंह, ठीक है, सिंह। भारत का राष्ट्रीय पक्षी है, तो भारत का राष्ट्रीय पक्षी है मयूर। भारत का राष्ट्रीय आदर्श वाक्य क्या है? सत्यमेव जयते, ठीक है, सत्यमेव जयते भारत का राष्ट्रीय आदर्श वाक्य सत्यमेव जयते, ठीक है। तो ये आप याद रखेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये थे दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट भारत के राष्ट्रीय प्रतीक से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को Subscribe जरूर कर लें, साथ में बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि आपको ऐसी एग्जाम से रिलेटेड वीडियोज़ मिलता रहे। और ये वीडियो कैसा लगे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं, अपना स्कोर भी सबमिट करें लास्ट में यदि आपने पूरा क्वेश्चन सॉल्व किया है। इसके अलावा आप हमें दोस्तों सोशल मीडिया पे फॉलो कर सकते हैं, Facebook page Like कर लीजिए Online Study Point सर्च करके, Instagram पे फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, तो उस लिंक क्लिक करके आप फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखें, स्वस्थ रहें, व्यस्त रहें, मस्त रहें। ऑल द बेस्ट, जय हिंद, जय भारत।
दोस्तों, पंचम पब्लिशर द्वारा हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स के लिए ई बुक यानी pdf notes तैयार किए गए हैं, जो कि आपके आने वाले सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम जैसे SSC, bank, railway, PSC, police, teacher exam के लिए काफ़ी यूजफुल रहेगा। दोस्तों, इस नोट्स में खास विशेषता यह है कि इसमें आपको one liner question, general science के, जनरल अवेयरनेस के, करंट अफेयर्स के मिल जाएंगे। साथ ही साथ दोस्तों आपको इसमें 10 प्रैक्टिस पेपर मिल जाएंगे जिससे आप सॉल्व कर सकते हैं। और हमारे Online Study Point subscriber के लिए 50% ऑफ चल रहा है, मात्र ₹25 की बुक है। इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, उस लिंक क्लिक करके आप परचेज कर सकते हैं। किसी भी प्रकार की क्वेरी के लिए इस नंबर पर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं।